इसी समाज के लोगों को सरकारी संस्थाओं और सरकारी व्यवस्थाओं से दूर रखने की साजिस की जा रही है, कि अगर आरक्चन का लाव लेना है, तो आरक्चन का सर्टिफिकेट बनाने के लिए आपको 1993 का लोगेंज मुसाइल सर्टिफिकेट देना परेगा, और ये साजिस है इस देश के OBC समाज को सरकारी नौकरियों में रोकने तो जो quality of education हमारे बच्चों को दिल्ली के सरकारी स्कूलों में मिलना चाहिए था वो नहीं मिल पा रहा है मैसा हमारे देश को भी loss हो रहा है और आप जैसे जो हज्जारों के तादाद में यहां बैठे ज एकनोमिक में मेरा जो परिवार को लाब मिलने वाला था मेरे नौकरी होने से वो लाब रूख गया और दूसरा financial में जो monetary जो पैसा के रूप में खानी मिल हुआ वो हमारा loss हो जब जब आपके घर पे अगर कोई नेता है कोई विधायक है कोई मंत्री है कोई बोट लेने जो पैमाना तुमने एक धरवाजा लगा के रखा है उसको खतम करो नहीं तो हम तुमको बोट नहीं देंगे ये जागिर्ती फैलना बहुत जरूरी है एक नौजवान को मौका दिया है आपके बीच में बात रखने का आज हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे इस देश के स सबसे अहम मुद्दे पर और वो मुद्दा है दो एक मुद्दा है कि दिल्ली में खास करके जब आप देखेंगे तो दिल्ली में ऐसी कैटोगरी के लोगों को जो आरक्षन का लाभ मिलता है वो कई लोग उस लाभ से महरूम इसलिए रह जाते हैं क्योंकि दिल्ली के सेट लिस्ट बनाया गया है दिल्ली में वो आप मान लीजे कि उन्हें 47 का है तो कहीं ऐसा तो नहीं कि इसी समाज के लोगों को सरकारी संस्थाओं और सरकारी व्यवस्थाओं से दूर रखने की साजिस की जा रही है ये एक मुद्दा है जो दूसरा और हमारा समाज का जो बड़ा बर्ग है डाइमंड परिवार का वो है OBC समाज जिसकी अवादी लगभग 60% के आसपास है दिल्ली और देश में अब OBC का आरक्षन 1993 में तो दे दिया गया समझेगा इस बात की गंभीर्टा को OBC को आरक्षन 1993 में दे दिया गया लेकिन कहा ये गया उस समय में कि अगर आरक्षन का लाव लेना है तो आरक्षन का सर्टिफिकेट बनाने के लिए आपको 1993 का दो मिसाइल सर्टिफिकेट देना पड़ेगा कहीं ऐसा तो नहीं कि ये साजिस किया जा रहा है इस देश के OBC समाज के लोगों के साथ क्यूंकि ये बात मैं तब कह पा रहा हूं जब 2019 में आप लोगों को मालूम होगा कि इस देश में रहने वाले 10% आवादी के अमीर लोगों को मैं फिर सरी पीट कर रहा हूं अमीर लोगों को जो समाजिक रूप से जो राजनेतिक रूप से ससक्त थे कब मजबूत थे उन 10% आवादी वाले लोगों को 10% आरक्षन दे दिया गया और उसमें कोई दो मिसाइल सर्टिफिकेट का कटोगरी बनाया गया, चाहे बो बिहार का कोई भूमियार हो, चाहे साउथ इंडिया का कोई ब्रहमन हो, चाहे गुजरात का कोई बनिया हो, चाहे उत्राखंड का कोई राजपूत हो, किसी को दिल्ली सरकार में सरकारी नौकरी EWS category के अंदर लेने के लिए उसको certificate लगाने की जरूरत नहीं है, फिर EWS, फिर ACBC, जिसको बोलते हैं कि socially and educationally backward classes जो हैं, उनके लिए ये domicile certificate का वेवस्था और प्राभधान क्यों किया गया, ये साजिस तो साफ साफ दिखाई देता है, और तब मुझे याद आता है वो बावा साहब अम्बेदकर के द्व equality of opportunity, कहता है न, equality of opportunity, और फिर equality कहां हो रहा है opportunity में, जब एक धड़े को, समाज के एक धड़े को, आप आरक्षन देने में कहते हो, domicile certificate चाहिए, और जब दूसरा बर्ग जो 75 साल से इस देश की सत्ता में है, उसको कहते हो, तुमको आरक्षन के certificate की जरूर, आवास ये, certificate या पर्मान पत्र की जरूरत नहीं है, इसका मतलब कि यहां बैमानी की जा रही है, और आर्टिकल 14 का उलगन किया जा रहा है, फिर मैं, मुझे याद आता है, आर्टिकल 19, जिसमें ये कहा जाता है, संभिधान के आर्टिकल 16 में, कि कोई भी व्यक्ति इस देश का जो रहने बा और नौकरी रोजगार पाना चाहते हैं, तो उनको कहते हैं कि 1993 में ढूंड के लाओ, कि तुम्हारे बाबुजी यहां रहते थे या नहीं रहते थे, यह है ना ना इंसाफी, यह सरा सर ना इंसाफी है, जो दिखता है, और यह किस नाम पे ये बेवस्था लगाया गया, प्रिटिकेट मांगते हैं, ताकि हम लोकल लोगों को नौकरी दे सकते हैं, तब आपको एक बात समझाना चाहता हूं, दिल्ली एक ऐसा परदेश है, जो परवासियों का परदेश है, आपका सकते हो, परवासियों का राज्य है, क्योंकि यहां रहने वाला 90 to 95% जो आवाद करता था, और उस समय की जब हम बात करें, तो यहां की आवादी 2-3 लाख हुआ करती थी, उसके बाद हम बढ़ते हैं, 1911 में जब ब्रिटिस उस समय कलकत्ता राजधानी हुआ करता था, ब्रिटिस ने यह कहा, कि अब राजधानी कलकत्ता से उठकर के दिल्ली आएगी, तो काम करने वाले लोगों को, फिर उन लोगों को सर्विस देने वाले, तो बाहर से लोग, अलग-अलग स्टेट से, जो आपने जिस परकार का चमता और के पेविलीटी रखते थे, वो आए अपने चमता के अनुसार यहां सर्विस देने, और यहां बस गए, 1911 की बात मैं करत समझेगा इस बात को बड़ी गंभीरता से, तब मैं आपको कहता हूँ, कि इनका जो दलील है लोकल लोगों को इंप्लॉइमेंट देने वाला, यह एक जूट और एक मक्का अगरी आपको समझ में आ जाएगा, कि 1941 में दिल्ली की जो आवादी थी, वो मत्र 9 लाग थी, लेक लेकिन फिर भी 55 लाख जो आवादी आई, वो कहां सकी, वो सब उस समय इंडिया और पाकिस्तान का बटवारा हुआ था, बहुत सारे परवासी लोग उधर से आ गए, जो पाकिस्तान से लोग आ गए, अलग-अलग परदेसों से लोग आ गए, इसका मतलब यह है, कि यह जो इनका दलील है कि हम बिल्ली के लोकल लोगों, तो लोकल कौन हो गया भाई, तुम कल आये थे, हम आज आये हैं, तो दिल्ली किसका, या तो तुम्हारा, या तो मेरा, या हम दोनों का, या तो किसी का नहीं, मैं सही बोर रहा हूँ, मेरी बात में लोजिक है या नहीं, भाई से है इस देश के OBC समाज को सरकारी नोकरियों में रोकने का तब मैं आपको बताता हूँ कि दखिए यहां पर समझेगा अब यह जो सरकारी नोकरियों में जो OBC समाज के लोगों को घुसने नहीं दिया जा रहा है इस नाम पर कि तुम्हें यहां के उनको आधिकार मिलेगा उनके पाप दादा को क्यों भूल गए यह दोहरी जो डबल करेक्टर उनका जो है जो सरकार में बैठे लोग हैं यह बड़ा ही निंदनीय है और इस पर हम सभी तेस बासियों को और खास करके मैं तब कहता हूँ कि जो हमारा यह CST OBC समाज के जो आज के तारीक में जो विधान सभा और लोग सभा में बैठे लोग हैं उन लोगों को इस बारे में आवाज उठाने चाहिए खर यहां पे एक बात समझे कि घाटा क्या हो रहा है कि आगर OBC समाज के लोगों को वो फाइदा नहीं दिया जा रहा है आप समझना इसको पड़ा आसान उदारन से मैं समझाने की कोशिस करूंगा आपको कि सपोर्ज किजिए कि एक स्कूल में आज 15 OBC समाज के टीचर चुकि OBC के लोग उतना अवेलेवल है नहीं तो नौकरी वो सीटें जो खाली रह रही है अब उन सीटों के वैकेंट होने के जिसमें 50 की जरूरत ही 15 नहीं है 35 है तो जो क्वालीटी ओफ एजुकेशन हमारे बच्चों को दिल्ली के सरकारी स्कूलों में मिलना चाहिए था वो नहीं मिल पा रहा है मैं सही बो रहा हूं समझ में आ रही है मेरी बातें आपको भाई जहां जरूरत है 50 मजदूरों की वह 35 से काम कैसे कर बालोगे अगर काम कर बाओगे तो फिर क्वालीटी में कंपरमाईज करना पड़ेगा इसका मतलर एजुकेशन की क्वालीटी जो मिलना चाहिए मेरे बच्चों को वो नहीं मिल पा रहा है आगे दूसरा उधारन समझ लीजिए माल लीजिए दिल्ली के MCD के एक ओफिस है उस ओफिस में OBC के लोग नहीं है क्योंकि यहाँ पे उनका आवाशिय सर्टिफिकेट नहीं है इसलिए वो यहाँ पे नौकरी नहीं कर पा रहा है तो उनको क्या हो रहा है अब आपने सुना होगा एक कहावत कि अरे सरकारी ओफिसे में तो काम करवाने के उनकी सीटें जो है वो खाली है और जब सीटें खाली होगी तो लाखों लोग हैं MCD आफिस में काम करवाने वाले वो 50 आदमी जो खाली है उसका काम कौन करेगा और तब ही होता है कि आपको तारीक पे तारीक आफिसे में मिलता है यानि quality of service compromise किया जा रहा है मतलब सिर्फ सम दूसरा जो दो पॉइंट है बड़ी गंभीर है इससे हमारे समाज को एकनॉमिक और फाइनांशियल दो परकार के नुकसान सहना पड़ रहा है सपोज कीजिए कि एक OBC परिवार का ब्यक्ति माल लीजिए आपका भाई प्रवीन को दिल्ली में नौकरी मिल गया तो मेरा एक भाई है मनिस वो कहेगा कि मेरा भाई भतीजा है बेटा है बेटी है प्रवीन जी दिल्ली में तो आप सरकारी नौकरी आपको सरकारी आवास मिल गया तो उसका लाब मेरे भी बच्चा बेटा बेटी पढ़ना चाहती है आप क्यों नहीं इसको भी दिल्ली लेके जाते हो और आप उसको पढ़ाओ समझ में आ रहा है मेरी बात तो मैं क्या कहूंगा कि ठीक है मेरा भाई भतीजा है आजा तुम भी दिल्ली में पढ़ना अब उसको जो सबसे बड़ा लाब मिलेगा एक एक आदमी को नौकरी मिल जाने से उसको गाइडेंस मिल गया देखे गा कि अंकल तो जिस ओफिस में काम कर रहे है उस ओफिस में जो आई-एस ओफिसर है वो देश के लिए इतना इतना काम कर सकता है देश का इस परकार से काम करता है तो हम भी क्यों ना आई-एस ओफिसर बन जाए हम भी क्यों ना डॉक्टर इंजिनियर या जो भी उस उसका परिवार जो है उसको लाब मिलता है आर्थिक समाजिक राजनाइटिक इसको सोशल कापिटल करते हैं अगर एक आदमी को फाइदा पहुचा तो यह जो दस बच्चे मोटिवेशन से हमारे पढ़के कल आई-एस ऑफिसर बन जाएंगे वो हमारा सोशल कापिटल बनेगा यह एक चीज हो गई जो दूसरा हम फाइनांसियल आपको घटा की बात कर रहे थे कि दूसरा जो है फाइनांसियल उसको लॉस मिलेगा वो फाइनांसियल लॉस क्या होता है वो समझना बड़ी गंभिता से एक ब्यक्ति को नौकरी मिली सरकारी और उस ब्यक्ति का सेलरी से प और सपोज करो कि दिल्ली में आज के तारीक में जितनी भी किसी भी आफिस में आप चले जाओगे वो सारी सरकारी आफिसे में लगबग से 50 से लेकर के 80 परसंट तक OBC समाज की सीटे खाली है इसका मतलब अरवों रूपिया आज के तारीक में इन ब्रहमन बादी मनुबादी और जो सवर्ण लोग हैं वो OBC समाज के लोगों का वो फाइदा होने से उनको रोका जा रहा है तो तब मेरे एक बड़े ने समझाया कि ये तो उस परकार से है कि बिल्लिंग बनाई गई है कि पैलस बना दिया तुम्हारे लिए और दरवाजा बंद कर दिया गया घुसोग और दूसरा फाइनांचल लोग है तो आपको मुझे लगता है कि मेरी बातों से इतना तो समझ में आ रहा है कि ये OBC समाज के साथ एक दरधनाक एक दुख़द और ये बहुत ही निंदनी है ये घटना घट रही है जो इस देश की जातिवादी और मनुबादी ब्रहमन बादी जो सरकारे हैं वो हमारे साथ इस परकार की जात्ती करके हम लोगों को पीछड़ा और बैकबड होने पे मजबूर कर रहा है। मैं आज के इस प्रोग्राम के माध्यम से जो WTP और All India Diamond परिवार और सभी संगठनों ने मिलके और्गनाइज किया है इस माध्यम से इस देश के सभी निवासियों को मैं निवेदन करूँगा कि आज से इस बात की चल्चा आप अपने पडोस में करना सुरू कर देना ताकि लोग जागरित हों ये सबसे जरूरी दूसरा जो हमारे परिवार के यानि Diamond परिवार का कोई SCST OBC Minority का अगर कोई विधायक है कोई संसद है और आज का जो समय है मेरे भाई वो चुनाब का समय है ये बक्त है और सभी जब जब आपके घर पे अगर कोई नेता है कोई विधायक है कोई मंत्री आए कोई बोट लेने आए तो उसको कहना कि दिल्ली में जो 1993 का जो OBC का जो पैमाना तुमने एक धरवाजा लगा के रखा है उसको खतम करो नहीं तो हम तुमको बोट नहीं देंगे ये जागिरती फैलना बहुत जरूरी है अगर ऐसा नहीं हुआ तो आने वाले समय में जो हमारा अरवो रुपया का लॉस और हमारा परिवार एक बहतर जीने जिंदगी जीने से जो उसको रोका जा रहा है हमारे बच्चों को अच्छे एजुकेशन मिलने से उसको रोका जा रहा है यह बहुत ज्यादा परभावित होगा और हम कल भी पीछड़े थे आज रहा है